राधे राधे मित्रो, आज मैं आपको ये आठ नंबर के ठाकुर्जी के लिए एक हैट, प्यारा सा हैट बनाना सिखाती हूँ, देखो, एक, दो, तीन, चार, सबसे पहले आपको चार चेन बनानी है, फिर पहली चेन में ऐसे क्रोश्य डालना है, ऐसे, फिर इसको ऐसे निका दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, पाट, नुँँ, 10, 11, 12, फिर इसको ऐसे जोड़ना है, अब आपको दो चेन बनानी है, अब यहाँ पर एक चेन में एक फली और एक चेन में दो फली, ऐसे बनाते वे ये लाइन पूली कर लेते हैं, देखो, फिर इसको इसमें ऐसे जोड़ना है, फिर आपको दो चेन बनानी है, अब फिर आपको इसमें ऐसे, एक चेन में एक फली और एक में दो फली, ऐसे, यह डबल क्रोश यह, ऐसे बनाते वे, यह दूसरी लाइन भी ऐसे पूरी कर लेते हैं, ऐसे, देखो, एक में एक और एक में दो, ऐस अब में लिए भी लाइन पूरी हो गई है और अब मैं इसको इसे दोड़ती हूं देखो यह कैप में आपको इतना बढ़ाना था बढ़ गया है अब आपको कुछ नहीं बढ़ाना दो चैंड बनानी true और आशले से फल अब यह बनाना ऐसे घ्र अ को कुछ यह": यह लाइन ऐसे पूरी कर लेते हैं यह देखो आप मैंने इसमें एक दो तीन चार चार लाइन के करी हैं और इन चार लाइन हमें यह 32 सले बन गई हैं अब इतनी के आप अपने ठाकुर्ची को आप उढ़ा के देख लेना अगर छोटी बड़ी हुई तो इसको आप छोटी हुई तो एक लाइन ओर कर देना बढ़े हुई तो यह पिछजी यह वाली है जैसे हम यह वाली फली बनाते हैं ऐसे ृस अगले, इसमें कहीं कहीं एक एक ठोड़ के इसको थोड़ा tight कर देना, लेकिन मैंने तो ये कान अची को पहना के देखिए है, तो उनको सही आ रही है, अब मैं आपको इसमें hat की जो चारो तरफ होता है, वो बनाना बताती हूं, सबसे पहले मैंने दो चेन बनाई, एक double crochet, एक chain में यह double crochet दो देखो यह chain है इसमें मैंने एक बार बनाया ऐसे. अब मैंस में एक बार और बना रहे हूं ऐसे. अब अगली वाली chain में ऐसे 1 और फिर इस ही में एक बार और ऐसे यहां पर ऐसे एक फिर उसमें फिर ऐसे एक और फिर इसमें ऐसे ये देखो ऐसे आप देखो आप मैंने ये पूरी लाइन पूरी कर लिया अब मैं इसमें शेड वाली यून लगाती हूं आप चाहे तो इसको एक पिरंग से बना सकते हैं, एक, दो, तीन, तीन चेन बनाई मैंने, ईसको टा courtesy किया और इसको मैंने यह यहा से निकाला यहासे। यह देखो, और इन वाली धागो को अंदर लेकर ऐसे इसमें ऐसे लगा दिया अब एक, दो, तीन, फिर मैंने इसमें डाला, ऐसे देखो, ऐसे, और फिर ऐसे निकाला, ये एक छोड़के फिर मैं इसमें कर देए, ऐसे, अब एक, दो, तीन, फिर मैंने इसमें डाला, फिर मैं ऐसे कर देए, ये, फिर मैंने एक निकाला, ये है ऐसे, यह देखो, इस तरह में इसके उपर यह कटाओ बना रही हूँ, यह, देखो, एक, दो, तीन चेन बनाए, इसके उपर यह डाला, ऐसे, और यहां से, ऐसे, एक छोड़ा दूसरे में, ऐसे निकाल देख, तब एक, दो, तीन, यहां से, ऐसे एक दो तीर एक दो तीर एक दो तीर ऐसे ऐसे आपको एक दो तीर ये लाइन पूरी करने है देखो इस तरह ये ठाकुर्जी के लिए प्यारा सा हैट मैंने तो तयार कर लिया है अब मैं इस पी एक फूल बना के लगाती हूँ देखो एक दो तीर चार क्योंकि अगर हम इससे कम चेंड बनाते हैं तो ये सर्किल भी नहीं बन पाता है तो हमने ऐसे चार चेंड बनाई और ऐसे अब मैंने इसमें इस सर्किल में ऐसे एक छोटी फली डाली अब मैं इसमें दो बड़ी फली डालती हूँ एक दो अब एक छेंड अब इसी में एक बार ऐसे दालो ऐसे अब इसमें एक छेंड दो पली बड़े वाली एक दो अब एक छेंड और एक ये वाली फली अब एक छेंड अब यहां पर दो एक दो पली एक छेंड एक ऐसे वाली फली अब एक छेंड अब यहां पर दो पली एक दो एक अब एक छेंड एक पली एक देखो यह प्यारा सफूर तयार हो गया है अब इसको यहां से आप ऐसे यहां पर एक और बना लिए एक फिर यह दो बड़ी फली एक दो एक छेंड और फिर यहां पर जोड देखो यह आपका एक दो तीन चार पांच पांच पटियों का प्यारा सफूर तयार हो गया इसको यहां से ऐसे थोड़ा सा बड़ा दागा लेके ऐसे तोड़ना है कि ऐसे देखो इस तरह इसको सूई में डालके या इसको ऐसे पुरोशे से ही निकालके ऐसे और इसको सूई में डालके आप इसको एक साइड ऐसे लगा देना ऐसे यह देखो यह काना जी का प्यारा सा हेट तयार हो गया है यह आप बाल लगा के भी उनको उढ़ा सकते हैं और चाहो तो यहां पी एक छूट असा मोर का पंक भी लगा सकते हो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगिए तो इसको लाइक करिए और मेरी चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलिए धन्यवाद है